Namaskar Doston, संसद के भीतर ऐसी घटना घटित हुई जिसने narendra modi को भी सकते में डाल दिया। संसद के भीतर राहुल गांधी और Akhilesh Yadav ने कुछ ऐसा किया कि narendra modi जी से न सहा जा रहा था न कहा जा रहा था। और क्या किया Akhilesh Yadav ने, क्या किया राहुल गांधी ने, आपको बताएंगे। अवधेश प्रसाद आपको याद होंगे, अवधेश प्रसाद अयोध्या के चुने हुए सांसद, वो सांसद जिन्होंने लल्लू सिंह को हराया, वो लल्लू सिंह जो संविधान बदलने की बात करते थे कि मोदी जी को 400 सीटें दीजिए और तब संविधान बदल जाएगा, और उन लल्लू सिंह को अवधेश प्रसाद ने हरा दिया। और हार कर जब वो जीत कर जब वो संसद में पहुंचे अवधेश प्रसाद, तो किस तरीके से उनका सम्मान किया गया और narendra modi किस तरीके से खून का घूंट पीकर रह गए, वो आपको हम आपको दिखाते हैं। देखिए, ये तस्वीर संसद के भीतर की तस्वीर है, आपके सामने है ये तस्वीर है। इस तस्वीर में आप, मैं लाइन खींच देता हूं आपके लिए, ये हिस्सा जो है ये विपक्ष का है, यहां पर विपक्ष बैठा हुआ है। ये जो हिस्सा है यहां पर सत्ता पक्ष बैठा हुआ है, यानी narendra modi जी, आ, राजनाथ सिंह, अमित शाह और गडकरी इस जगह बैठे हुए हैं। यहां पर राहुल गांधी बैठे हुए हैं, ये रहे राहुल गांधी बैठे हुए हैं, अवधेश प्रसाद और Akhilesh Yadav. अब मसला क्या है, आप कहेंगे कि हां बैठे हैं तो फिर क्या हुआ? तो हुआ ये कि अवधेश प्रसाद, ये भाई साहब जो हैं, इन्होंने अयोध्या में भारतीय जनता पार्टी का सूपड़ा साफ कर दिया। भारतीय जनता पार्टी को ऐसा दर्द दिया है, ऐसा डेंट दिया है, ऐसी मार दी है कि जब जब पुरवैया चलेगी तब तब पिराएगा narendra modi जी को। और पुरवैया संसद के भीतर ही चला दिया आज, narendra modi जी को इधर पिराने लगा, मतलब दर्द होने लगा। अब ये लोग आगे लेकर क्यों आए अवधेश प्रसाद को? ताकि narendra modi जी यहां से बैठकर देख सकें कि जिस अयोध्या के नाम पर आपने इतना सब कुछ किया, पूरी गोदी मीडिया वहां बैठी रही, बताती रही कि राम आए हैं, राम आए हैं, जो राम को लाएंगे हम उनको लाए हैं, उनको लाएंगे, फलाना ढिमकाना सब कुछ किया, सब हुआ, लेकिन फिर भी एक दलित सांसद ने, एक दलित विधायक ने, जिनका नाम अवधेश प्रसाद है, अवधेश प्रसाद है, अवधेश जी ने narendra modi जी के सबसे ड्रीम प्रोजेक्ट वाली सीट पर भारतीय जनता पार्टी को ऐसा पटका, ऐसा पटका, ऐसा धोया कि भारतीय जनता पार्टी का सुपड़ा अयोध्या से साफ हो गया। अब जितने इकोसिस्टम वाले बाबा हैं भारत में, जितने भारतीय जनता पार्टी के इकोसिस्टम वाले बाबा हैं, अब वो सब, उनको भी दर्द हो रहा, उनको भी पिरा रहा, वो भी बोल रहे हैं कि एक तो बाबा है, उन्होंने <clears throat> ये तक कह दिया कि जिन्होंने बीजेपी को वोट नहीं दिया है वो सब अयोध्या वाले जो है मंथरा की औलादे हैं, मंथरा के वंशज हैं।
अब Akhilesh Yadav और राहुल गांधी ने किया क्या, किया क्या कि ये अवधेश प्रसाद जो भाई साहब हैं, ये अवधेश प्रसाद जी बड़ी दूर बैठे थे, हम आपको दिखाते हैं। ये अवधेश प्रसाद जी जो है वो बड़ी दूर बैठे हुए थे, ये देखिए, ये देखिए। अब Akhilesh Yadav को क्या सूझा, इसीलिए ये बात कही जा रही थी कि इस बार अखिलेश और, और राहुल गांधी की जोड़ी संसद में होगी तो फिर narendra modi के लिए बड़ी मुश्किलें होंगी। अब अवधेश प्रसाद जी जो है पीछे थे, अब राव यहां पर पहुंचे Akhilesh Yadav ये रहे, अवधेश प्रसाद ये रहे और Akhilesh Yadav ये रहे। Akhilesh Yadav अवधेश प्रसाद को लेकर जो है वो आ गए आगे, बोले कि भैया आप जो है इतना बड़ा आप काम किए हैं, अयोध्या में भारतीय जनता पार्टी का सुपड़ा साफ किए हैं, तो आप चलिए आगे, आगे बैठिए चल के, यहां आपका क्या काम है, आगे चलिए, आगे चलिए, मोदी के पास बैठिए चल के, वहां मोदी आगे इधर बैठे हैं, हम आपको अपने बगल में बैठाएंगे, आप जो है सीधे narendra modi को हराए हैं, कितना तगड़ा आप काम किए हैं। तो अवधेश प्रसाद को लेकर Akhilesh Yadav आ गए आगे। अब इसमें भी कई चीजें छुपी हुई हैं। अवधेश प्रसाद दलित हैं, अवधेश प्रसाद जब Uttar pradesh में विधायक थे तब भी Akhilesh Yadav के बगल में बैठते थे, तो वहां भी उन्होंने बगल में बिठाया। बगल में बिठाकर यह दिखाने की कोशिश कर रहे हैं कि भाई Uttar pradesh में आपने मुख्यमंत्री उस व्यक्ति को दिया है जो व्यक्ति 6% 7% समाज का प्रतिनिधित्व करता है, ठाकुर समाज का। लेकिन अवधेश प्रसाद जी को देखिए हम आगे संसद में लाकर बिठाते हैं, अपने साथ बिठाते हैं, दलित पिछड़ा सब जो है, दलित पिछड़ा अगड़ा सब हम साथ में बैठे हैं, राहुल गांधी, अवधेश प्रसाद, Akhilesh Yadav, ये सब साथ में बैठे हुए हैं एक जगह पर। यहां से ये मैसेज देने की कोशिश की जा रही है, बताने और दिखाने की कोशिश की जा रही है, समाज को भी ये बात बताने और दिखाने की कोशिश की जा रही है कि असल में, असल में दलित समाज का कल्याण, पिछले समाज का कल्याण, पिछले समाज की बात, पिछले समाज का साथ यहां है, इस, इस, इस वाले पोर्शन में है। और इसीलिए ये विपक्ष वाले पोर्शन में अवधेश कुमार को Akhilesh Yadav ने अवधेश प्रसाद को यहां पर लाकर बिठाया, जहां narendra modi सीधे उनको देख सके कि हु इज ही, जो राहुल गांधी के साथ बैठे हैं, जो Akhilesh Yadav के साथ बैठे हैं, जो संसद में सबसे आगे बैठे हैं, जो संसद में नेता प्रतिपक्ष की सीट पर बैठे हुए हैं, तो कुछ तो दम होगा। और वाकई इस बंदे के भीतर वो दम था, वो गुर्दा था कि जनता ने इस व्यक्ति को सांसद बनाकर संसद पहुंचाया है। हालांकि ऐसा नहीं है कि छोटे-मोटे नेता हैं अवधेश प्रसाद, बहुत काम किया है, बहुत बार ये विधायक रहे हैं, इनका अपना रिकॉर्ड है, मुलायम सिंह जी यादव के ज़माने के नेता हैं। लेकिन संसद के भीतर पहले ही दिन, ऐसा नहीं है कि <clears throat> रणनीतियां बाद में बने तब लागू हों, इस बार विपक्ष बहुत ज़्यादा एक्टिव है और विपक्ष इस बार सत्ता पक्ष पर पूरी तरीके से चढ़ाई करने के मूड में, चाहे वो न, सामने से हो, चाहे वो पीछे तैयारी करने से हो। अब देखिए यहाँ पर ये भले ही संदेश छोटा है, लेकिन इस संदेश इस संदेश से बहुत दूर तक मार की जा रही है। अवधेश प्रसाद को सामने बिठाकर पहला तो narendra modi को चिढ़ाया जा रहा है, दूसरा ये बताने की कोशिश की जा रही है पूरे देश को कि देखिए जी ये वो अवधेश प्रसाद हैं जिन्होंने भारतीय जनता पार्टी का सूपड़ा साफ कर दिया, वो भी धार्मिक नगरी से जो हिंदुओं की इतनी इतनी ज़्यादा राजनीति करती है, हिंदू मुसलमान करती है, उस भारतीय जनता पार्टी का हिंदू समाज में सूपड़ा साफ किया है। तो आप देखिए कि वो नेता कौन है, और इसीलिए उनको Akhilesh Yadav पीछे से पकड़कर आगे उन्होंने बिठाया। और आज जो पत्रकार गैलरी को कवर कर रहे थे, यहाँ देख रहे थे, उन्होंने ये बात भी बताई कि Akhilesh Yadav अवधेश प्रसाद जी का बहुत सारे लोगों से तारुफ करा रहे थे, बहुत सारे लोगों से मिलवा रहे थे कि देखिए ये अवधेश प्रसाद हैं और इन्होंने ऐसा ऐसा किया। हालांकि ये तो पूरी वर्ल्ड को मालूम है कि अवधेश प्रसाद कौन हैं, जब से उन्होंने भारतीय जनता पार्टी को को हराया है, जब से उन्होंने भारतीय जनता पार्टी का सुपड़ा साफ किया है अयोध्या के भीतर। भारतीय जनता पार्टी के नेताओं को बताते नहीं बन रहा है कि अयोध्या में हुआ क्या है। यहाँ तक कि अयोध्या के भीतर जो धर्मगुरु टाइप के लोग हैं वो सब वहाँ के डीएम एसडीएम के ऊपर ठीकरा फोड़ रहे हैं कि इन लोगों की वजह से हार गए, इन लोगों ने हरवा दिया। तो संसद सत्र के पहले दिन ऐसी ऐसी तस्वीरें निकल कर आई हैं, ऐसी ऐसी चीज़ें निकल कर आई हैं जो हम लोग उसको आप तक पहुंचाने की कोशिश कर रहे हैं और बताने की कोशिश कर रहे हैं। आप भी जागरूक रहिए, देखते रहिए, समझते रहिए कि एक्चुअल में हो क्या रहा है, चल क्या रहा है। इस वीडियो में इतना ही। ulta chasma uc पर आप ये वीडियो देख रहे हैं, चैनल को सब्सक्राइब करिए। नमस्कार।